तो हम लोगों ने जो content टाइप डिसाइड किए थे, चार content टाइप हम लोगों ने लास्ट सेशन में जो डिसाइड किए थे, अभी उन content टाइप को मैं क्रिएट करने जा रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे एडमिन से लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद हम लोग एडमिन में जाके स्ट्रक्चर पे क्लिक करेंगे तो ये स्ट्रक्चर हो गया। स्ट्रक्चर में content टाइप पे हम लोग जाएंगे तो ये content टाइप हो गया। फिर यहाँ पर ऐड content टाइप पे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये ऐड content टाइप हो गया। अब मेरे को मान लीजिए यहाँ पे content क्रिएट करना है तो मैं यहाँ लिखता हूँ जो भी नाम है content टाइप का। तो मेरे को जो content टाइप क्रिएट करना था वो कौन सा क्रिएट करना था, बिजनेस डायरेक्टरी, राइट। तो बिजनेस डायरेक्टरी मैंने क्रिएट किया है ना। अभी बिजनेस डायरेक्टरी जो content टाइप होगा मेरा, है ना, जो content टाइप होगा बिजनेस डायरेक्टरी, इस बिजनेस डायरेक्टरी यहाँ पे आप देख रहे हो मशीन नेम अपने आप जनरेट हो गया है इसका बिजनेस डायरेक्टरी का। ये मशीन नेम हम लोग यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही हम एडिट करेंगे यहाँ पे लिखा आएगा मैसेज कि a unique machine readable name है content टाइप का, मतलब content टाइप का नेम हमेशा यूनिक होगा, दूसरा content टाइप इस नाम का नहीं बनेगा, और it must only contain the lower case letter, number और underscores, right. The name will be used to constructing the URL और ऐड content टाइप पेज। मतलब हम लोग यहाँ पे इस तरीके से ये जो यहाँ पे दिया हुआ है इस तरीके से हम लोग मशीन नेम रख सकते हैं, लेकिन हमने जो टाइटल में मशीन नेम रखा है तो ड्रुपल ने उसका मशीन रीडेबल फॉर्मेट यहाँ पे बना दिया, राइट। इसको मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ कि ये मैंने मशीन डायरेक्टरी क्रिएट करी, ठीक है। अब एक चीज और आती है कि जो टाइटल फील्ड है, जो कोई भी content टाइप हम बनाते हैं तो टाइटल और डिस्क्रिप्शन का फील्ड हमको ड्रुपल की ओर से ड्रुपल की ओर से हमको बना के दिया जाता है। तो जो उसका लेवल होता है ना, उस लेवल को हम लोग यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा बिजनेस और बिजनेस में मैंने यहाँ लिख दिया नेम, ठीक है। इस प्रीव्यू ऑप्शन को मैं डिसेबल रख रहा हूँ, आप चाहे तो प्रीव्यू को इनेबल और ये भी रख सकते हैं। यहाँ पर प्रमोटेड टू फ्रंट पेज मुझे करना नहीं है, और जैसे भी कोई content क्रिएट होगा वो डिफॉल्ट पब्लिश में जाएगा और यहाँ पर न्यू रिवीजन क्रिएट हो जाएगा अगर कोई उसको एडिट करता है तो, ठीक है। तो ये टाइटल हमने अपडेट कर दिया। टाइटल अपडेट करने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे create a new revision create कर दिया, और डिस्प्ले सेटिंग में डिस्प्ले ऑथर इंफॉर्मेशन मुझे नहीं चाहिए, और यहाँ पर नेविगेशन सेटिंग भी मैं नहीं रखना हूँ। तो इस तरीके से हम लोग content टाइप बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर दूंगा।
अब हम लोगों को फील्ड बनानी पड़ेगी, ये content टाइप हमारा बन जाएगा, फिर हम लोगों को फील्ड बनानी पड़ेगी। लेकिन हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम चार content टाइप बनाएंगे, तो अभी हमको दूसरा content टाइप बनाने के लिए भी फिर मैं ऐड content टाइप बटन पे क्लिक करूंगा स्ट्रक्चर के अंदर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये business directory content type create हो गया और यहाँ पर ये डिफॉल्ट ड्रुपल का बॉडी फील्ड बना हुआ आ गया। अब हम लोगों को यहाँ पे हमने जो फील्ड डिसाइड की थी उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को यहाँ पे और फील्ड क्रिएट करते जाना है, तो वो अभी हम करेंगे। पहले हम लोग चारों content टाइप क्रिएट कर देंगे। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर ऐड content टाइप में गया और मुझे दूसरा content टाइप क्रिएट करना है लोकेशंस। तो मैंने दूसरा content टाइप क्या क्रिएट किया, लोकेशंस। लोकेशंस में भी वही जो डिस्क्रिप्शन मुझे देना है, तो मैंने यहाँ पे लोकेशंस डिस्क्रिप्शन में अभी एग्जांपल लिख दिया है और यहाँ पे हम लोग लोकेशंस नेम लिखेंगे, राइट। लोकेशन नेम कर देता हूँ मैं इसको। इसको मुझे डिसेबल रखना है, प्रीव्यू मुझे चाहिए नहीं, ठीक है। पब्लिशिंग ऑप्शन में प्रमोटेड टू फ्रंट पेज मुझे चाहिए नहीं। यहाँ पर मुझे पब्लिश चाहिए, क्रिएट न्यू रिवीजन चाहिए और पब्लिश चाहिए। डिस्प्ले सेटिंग मेरे को यहाँ पर ये रखना नहीं है और नेविगेशन में यहाँ पर मेन मेनू मुझे नहीं चाहिए। सेव एंड मैनेज फील्ड पे क्लिक कर देते हैं हम लोग। तो ये लोकेशन content टाइप भी हमारा क्रिएट हो गया और यहाँ पर ये मैनेज फील्ड का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। अब एक content टाइप और हमको बनाना है जो कि हम लोग इवेंट का करेंगे। तो इवेंट content टाइप बनाने के लिए मैं यहाँ पे ऐड content टाइप पे क्लिक करता हूँ। content टाइप पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे इवेंट्स उसको नाम देता हूँ। एक content टाइप और बनाता हूँ और उसको मैं इवेंट्स नाम देता हूँ। तो मैंने ऐड content टाइप पे क्लिक किया है। हम लोग यहाँ पर इवेंट content टाइप एक बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ इवेंट्स नाम दे दिया, यहाँ पे भी इवेंट्स हो गया, ये इवेंट्स हो गया। इसको मैं यहाँ डिसेबल कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं इवेंट नेम दे देता हूँ, प्रमोटेड टू फ्रंट पेज हटा देता हूँ, पब्लिश और क्रिएट रिवीजन कर देता हूँ। यहाँ से इसको हटा देता हूँ और यहाँ से भी इसको हटा के सेव कर देता हूँ। यहाँ पे हमारा इवेंट्स content टाइप भी क्रिएट हो गया। अब अगर अपन देखेंगे तो हमारे पास चार content टाइप हो गए जो हमने नए बनाए हैं और दो ड्रुपल ने डिफॉल्ट content टाइप है जिसमें से एक आर्टिकल का हम लोग एज अ न्यूज यूज करेंगे। तो हमारे पास ओवरऑल जो content टाइप है वो कितने हो गए हैं, आर्टिकल जो हम यूज करेंगे, बिजनेस डायरेक्टरी, इवेंट और लोकेशन। अब हम इनके फील्ड बनाएंगे, जो फील्ड हमने डिसाइड की थी वो हम फील्ड बनाएंगे और फिर content की मैपिंग करके फिल्टर अप्लाई करेंगे।